Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें जो हमारा टॉपिक चल रहा था वो चल रहा था नवीन राज्यों का उदय। तो नवीन राज्यों के उदय में जो हमारा टॉपिक था वो था बंगाल राज्य। तो बंगाल राज्य की हम लोग दो वीडियो पहले अपलोड कर चुके हैं। सबसे पहले हमने बंगाल राज्य के बारे में जाना, वहाँ के शासकों के बारे में जाना, उसके बाद हमने प्लासी का युद्ध पढ़ा था। और जो आज का हमारा टॉपिक आने वाला है, आज का जो बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है बक्सर का युद्ध। देखिए इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इसमें हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों बक्सर का युद्ध पढ़ेंगे और पढ़ेंगे इलाहाबाद की संधियाँ। इलाहाबाद की दो सन्धियाँ हुई थी उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बंगाल में द्वैध शासन लगा था, उसके बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। फिर द्वैध शासन के क्या दुष्परिणाम हुए थे उनके बारे में चर्चा करेंगे। क्लाइव के कुछ कार्य किए गए थे बंगाल में, उनके बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना टॉपिक आज का हमारा बक्सर का युद्ध। और दोस्तों एक बात और बता दूं, अगर आप हमारे फेसबुक पेज से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, आपको हमारे फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा। वहां से आपको काफ़ी नवीन जानकारी आपको वहां से प्राप्त होती रहती हैं। तो हमने काफ़ी हमारा कोर्स है काफ़ी आगे पहुंच गया है। अगर इससे पहले की अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, आपको सारे के सारे लिंक वहाँ से मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं बक्सर का युद्ध। तो सबसे पहले तो हम लोग बक्सर के युद्ध की डेट जान लेते हैं कि बक्सर का युद्ध हुआ कब था। तो बक्सर का युद्ध हुआ था 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को बक्सर का युद्ध हुआ था। अब देखिए हमेशा की तरह जब भी कोई ऐसी तात्कालिक घटना, कोई उसमें घटना घटी होती है, किसी भी समय में कोई युद्ध हुआ रहता है, उसमें क्या भूमिका बनती है, किस कारण से वो युद्ध होता है, मैं हमेशा से ही आपको बताता हूँ। उसी प्रकार से हम लोग जान लेंगे कि बक्सर के युद्ध में ऐसी क्या घटना घट गई थी कि बक्सर का युद्ध होना पड़ा था। देखिए पहली बात जान लेंगे जो बक्सर का क्षेत्र आता है वो बिहार के क्षेत्र में ही आता है। देखिए ठीक हो गया। अब देखिए बक्सर का तो जाएगा बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को इसकी भूमिका बनाते हैं हम सबसे पहले। देखिए सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में कंपनी ने एक घोषणा की थी कि देखिए अभी तक क्या था कि सत्रह सौ देखिए मैंने आपको जब प्लासी का युद्ध जब मैं आपको पढ़ा रहा था उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि प्लासी के युद्ध के बाद साल सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में Mir Jafar को नवाब बनाया जाता है और साल सत्रह सौ साठ ईस्वी में Mir Jafar को बंगाल के नवाब से पद से हटाकर मीर कासिम को बनाया जाता है नवाब। कब? सत्रह सौ साठ ईस्वी में। और सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक यह नवाब रहता है। लेकिन होता क्या है, जो ब्रिटिश कंपनी होती जो कंपनी होती है उसके अनुरूप मीर कासिम बिल्कुल भी नहीं चलता है। मतलब अपने सिद्धांतों पर चलने वाला होता है, अपने नियमों पर चलने वाला होता है, जिस कारण से अंग्रेज उससे खफा हो जाते हैं और फिर से एक घोषणा कर देते हैं कि हम फिर से मीर कासिम की जगह है Mir Jafar को बंगाल का नवाब बनाएंगे। मतलब देखिए Mir Jafar पहले बना था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, सत्रह सौ साठ ईस्वी तक ये रहता है। सत्रह सौ साठ से बनता है मीर कौन, मीर कासिम बनता है और सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक मीर कासिम बंगाल के नवाब के पद में रहता है। और सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में अंग्रेज सरकार घोषणा करती है पुनः से किसको, Mir Jafar को बंगाल का नवाब बनाने की घोषणा कर देती है। पहला कारण तो ये था क्योंकि अभी तक बंगाल का जो नवाब था वो मीर कासिम ही था, अच्छा काम कर रहा था, लेकिन अंग्रेजों के अनुसार वह नहीं चल रहा था, अंग्रेजों का वह गुलाम नहीं बनना चाहता था। इस कारण से अंग्रेज उससे रुष्ट हो गए थे, जिस कारण से Mir Jafar को बंगाल का नवाब उन्होंने घोषित कर दिया कब? सत्रह ईस्वी को। ठीक हो गया। और दूसरी देखिए घटना क्या रहती है, पटना की घटना। पटना की घटना का उल्लेख मैं पहले इससे जो प्लासी का युद्ध वाली जो इससे जो पिछली वीडियो हमारी आई थी इसमें मैंने प्लासी का युद्ध आपको पढ़ाया था, उसमें आप ये सब चर्चा कर चुका हूँ कि पटना की क्या घटना हुई थी। देखिए पटना की एक घटना होती है, वहाँ पर होता क्या है कि उस घटना के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ। देखिए पटना की व्यापारिक कोठी होती है और वहाँ का एक अधिकारी होता है, उसका नाम होता है एलिस। तो वो क्या करता है, पटना पर आक्रमण करता है और पटना पर आक्रमण करके उस पर अपना अधिकार कर लेता है। लेकिन जो मीर कासिम बंगाल का नवाब होता है वो क्या करता है, वहाँ पर जाता है अपनी सेना के साथ और पटना पर पटना पर एलिस को हटा करके अपना अधिकार जमा लेता है और एलिस को पराजित कर देता है, साथ ही साथ में अंग्रेज अधिकारियों को बंदी बना लेता है। जैसे ही ये बात ब्रिटिश सरकार को पता लगती है, कंपनी को ये बात पता लगती है, तुरंत एक ऐलान किया जाता है कि भाई मीर कासिम को यहाँ से हटाओ, ये हमारे लिए खतरा है, पुनः से Mir Jafar को लाओ जो कि हमारे लिए गधों की तरह काम करेगा और जो कि हमारा गुलाम बन के रहेगा। तो दूसरा कारण ये रहा था। तो दो कारण ये रह जाते हैं, पटना की घटना और दूसरा क्या हो जाता है, बंगाल के पद से मीर कासिम को हटाया जाना। देखिए जब देखिए थोड़ा सा Mir Jafar के बारे में एक दो लाइन जान लेते हैं। देखिए जब Mir Jafar को देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बनता है। देखिए जब Mir Jafar को सत्रह ईस्वी में पुनः से बंगाल का नवाब बनाया जाता है तो होता क्या है, Mir Jafar के पुनः नवाब बनते ही उससे कंपनी से केवल ढाई परसेंट नमक कर के अलावा कंपनी को सभी मतलब सभी छूट प्रदान कर दी। मतलब होता क्या है, सिर्फ और सिर्फ Mir Jafar ने कंपनी पर मात्र ढाई परसेंट ही कर लगाया, वो भी नमक कर के रूप में, और पूरी की पूरी छूट दे दी गई कंपनी को व्यापार करने की। आप सोच सकते हैं कि मात्र ढाई परसेंट कर, और ढाई परसेंट कर में ही वो भी नमक कर था और बाकी सारी की सारी छूट कंपनी को दे दी गई थी। लेकिन जब मीर कासिम इसमें काम कर रहा था, जब बंगाल का नवाब था, तो अंग्रेज़ जो थे अपने मन मुताबिक काम नहीं कर पा रहे थे, जिस कारण से वो Mir Jafar को पुनः से लाते हैं, बंगाल का नवाब घोषित करते हैं। चलिए ठीक है, अब देखिए हम लोग शुरू करते हैं बक्सर का युद्ध। देखिए बक्सर का युद्ध जब शुरू होता है उससे पहले होता क्या है, जैसे कि जैसे ही कंपनी ने Mir Jafar को घोषणा कर दी भाई Mir Jafar अब बंगाल का नवाब बनेगा, तो मीर कासिम भी तैयार रहता है बिल्कुल, वो भी कहता है मैं भी अंग्रेजों का सामना करूंगा। अब वह क्या करता है, मीर कासिम अवध के नवाब शुजाउद्दौला के पास जाता है, क्या के लिए, सहायता मांगने के लिए कि आप हमारे साथ युद्ध कीजिए अंग्रेजों के खिलाफ। और उस समय वहाँ पर एक मुगल सम्राट भी शाह आलम द्वितीय भी होता है। शाह आलम द्वितीय भी उस समय वहीं पर उपस्थित होता है, कहाँ पर, अवध के नवाब के पास ही। तो इन दोनों से इसकी मुलाकात हो जाती है, किसकी, मीर कासिम की, मीर कासिम की मुलाकात होती है। पहले जाता है शुजाउद्दौला के पास, वहीं पर इसकी मुलाकात हो जाती है शाह आलम द्वितीय के पास, शाह आलम द्वितीय के साथ भी। तो ये क्या करता है, इन दोनों को अपनी तरफ मिला लेता है और इन दोनों को भी अपने साथ ले लेता है, किस चीज़ में, युद्ध करने में, किसके खिलाफ, अंग्रेजों के खिलाफ।
तो इस प्रकार से होता क्या है, तीनों के मध्य एक समझौता बन गया। देखिए आपको सबसे पहले तो ये याद रखना है कि बक्सर के युद्ध किन किन के मध्य हुआ था। देखिए बक्सर का युद्ध होता है, वैसे तो मेन तो इसका मीर कासिम ही था, मीर कासिम वर्सेस अंग्रेज। अंग्रेजों का नेतृत्व कौन कर रहा था? Hector Munro. याद रखेंगे कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? हेक्टर मुनरो ने। और जो मीर कासिम की तरफ थे वो कौन-कौन लोग थे इस युद्ध में? देखिए शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय। और यहाँ से क्वेश्चन और बनता है कि बक्सर के युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा? बक्सर के युद्ध के समय था शाह आलम द्वितीय मुगल सम्राट था। और बक्सर के युद्ध के समय अवध का नवाब कौन था? उस समय नवाब था शुजाउद्दौला। देखिए यहाँ से हर तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे भी बनेंगे मैं आपको बताता जाऊँगा, आपको नोट कर लेना है कि बक्सर के युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन हो जाएगा? शाह आलम द्वितीय। और बक्सर के युद्ध के समय अवध का नवाब कौन हो जाएगा? शुजाउद्दौला। और बक्सर के युद्ध के समय अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? हेक्टर मुनरो ने। देखिए होता क्या है, 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में एक अंग्रेजी सेना ने इस संयुक्त सेना को पराजित कर दिया। मतलब जब इन देखिए इनके मध्य में जब युद्ध होता है तो कब हुआ था बक्सर का युद्ध? 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को ये युद्ध होता है। हेक्टर मुनरो इसका नेतृत्व कर रहा था अंग्रेजी सेना का। तो ये एक अंग्रेजों की जो उसमें सेना थी काफ़ी अनुशासित सेना थी और उसमें काफ़ी आधुनिक अस्त्र शस्त्र उनके पास थे, जिस कारण से वो लोग अंग्रेज लोग क्या करते हैं, इन तीनों की सेना को हरा देते हैं। देखिए बक्सर का युद्ध भी इतना बड़ा युद्ध हुआ नहीं था जितना बड़ा युद्ध इसका नाम हो चुका है। तो मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय, इनकी हो गई है इस युद्ध में हार। अब देखिए जब इनकी हार हो जाती है, मीर कासिम तो भाग जाता है दिल्ली की ओर। तो दिल्ली में भाग कब भागा था? सत्रह ईस्वी में भाग गया था ये दिल्ली। और सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में वहीं पर इसकी हो जाती है मृत्यु। कहाँ पर? दिल्ली में। अब देखिए शुजाउद्दौला, अब देखिए मीर कासिम तो भाग गया दिल्ली, अब बचे कौन? शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय। भाई ये जब हार चुके, ये सब जीत चुके हैं अंग्रेज लोग, अब ये इनको इतनी आसानी से छोड़ तो देंगे नहीं इसके, क्योंकि मीर कासिम के साथ शुजाउद्दौला भी शामिल है, शाह आलम द्वितीय भी शामिल है। अब देखिए शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला ने हारने के पश्चात मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ आत्मसमर्पण कर दिया। मतलब कि शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय ने दोनों ने ही क्या किया, आत्मसमर्पण कर दिया, क्योंकि इनके पास कोई चारा ही नहीं बचा था आत्मसमर्पण कर, आत्मसमर्पण करने के अलावा। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो मीर कासिम दिल्ली की ओर भाग जाता है, जहां पर उसकी सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में उसकी हो जाती है मृत्यु। ये मैंने आपको बता दिया है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो बक्सर का एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है कि बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था Mir Jafar. और देखिए ये जब बनता है सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, इसमें घोषणा करते हैं अंग्रेज की सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी से मीर कासिम को हटा के हम लोग Mir Jafar को फिर से नवाब बनाएंगे। तो उसी प्रकार सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध होता है, तो उस समय तो Mir Jafar ही नवाब रहेगा ना। तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का जो जब युद्ध हुआ था उस समय बंगाल का नवाब कौन था? Mir Jafar. और सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इसकी हो जाती है मृत्यु। देखिए आप देखिए क्या बात होती है। तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों की विजय के बाद भारत में वास्तविक रूप से ब्रिटिश प्रभु सत्ता की स्थापना होती है। अब देखिए जब प्लासी का युद्ध होता है तो वहाँ से मैंने आपको बताया था कि इस युद्ध से अंग्रेज़ों की भारत में एक शासन करने की नींव पड़ी थी, मात्र एक नींव पड़ी थी। लेकिन बक्सर के युद्ध ने उस नींव को और भी मजबूत कर दिया और बता दिया कि भाई अंग्रेज़ जो हैं भारत में शासन करने योग्य हो गए हैं। तो देखिए, अब देखिए एक बात मैं और बताऊं, अंग्रेज़ों ने भारत में कभी भी अपने राजा नहीं बनाए थे। कभी भी अप, आपने देखा होगा भारत में अंग्रेज़ों ने कितने साल तक शासन किया था, लेकिन जो भारत में राजा रहे थे वो भारतीय राजा ही रहे थे। वो क्यों रहे थे वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए ठीक है, थोड़ा बहुत हम पहले बक्सर के युद्ध के बारे में चर्चा हम लोग कर लेते हैं। अब देखिए, तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों की विजय के बाद भारत में वास्तविक रूप से ब्रिटिश प्रभुसत्ता स्थापित हुई। दोस्तों क्वेश्चन ऐसा एग्जाम में बनता है कि किस युद्ध के पास, किस युद्ध के बाद भारत में ब्रिटिश प्रभुसत्ता की वास्तविक रूप से जो वो स्थापित हो गई थी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? बक्सर का युद्ध। अगर ऐसा एक क्वेश्चन बनता है कि किस युद्ध के बाद अंग्रेजों की भारत में शासन करने की नींव पड़ी थी, तो अब आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्लासी का युद्ध। देखिए दोनों मैंने आपके सामने लिख दिए हैं, आप नोट्स बनाइए, आपको बहुत ही आसान से ये समझ में आ जाएंगे। चलिए ठीक है, अब देखिए प्लास, अगर हम बात करें कि प्लासी का युद्ध क्या था, मतलब प्लासी का युद्ध किस चीज़ का एक परिणाम था, तो जो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, वो मात्र एक षड्यंत्र के तौर पर और छल और कपट के तौर पर लड़ा गया युद्ध था, जिसमें अंग्रेज विजयी होते हैं। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बनता है कि प्लासी का युद्ध परिणाम था, आपके सामने चार ऑप्शंस हो जाएंगे, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? षड्यंत्र का, मतलब षड्यंत्र के द्वारा ही अंग्रेजों ने उस युद्ध को जीता था। छल और कपट के द्वारा भी ऐसा बोला जाता है दोस्तों कि इतिहास में अंग्रेजों ने किस युद्ध को छल और कपट के माध्यम से जीता था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्लासी का युद्ध। और ऐसा ही बन जाएगा कि इतिहास के किस युद्ध को अंग्रेजों ने छल, अंग्रेजों ने षड्यंत्र के द्वारा जीता था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा? प्लासी का युद्ध। लेकिन देखिए ये तो षड्यंत्र का परिणाम रहा था, लेकिन जो बक्सर का युद्ध रहा था, बक्सर के युद्ध की जो बक्सर के युद्ध का जो परिणाम रहा था जिससे अंग्रेजों की विजय हुई थी, वो अंग्रेजों के, अंग्रेजों की ही जो उनकी शक्ति थी, अंग्रेजों की जो पावर थी, उसी के द्वारा उनको यह जीत मिली थी। तो इसमें अंग्रेजों की अनुशासित व आधुनिक फौज के द्वारा ही इनको जीत प्राप्त होती है। लेकिन यहाँ देखिए षड्यंत्र आ रहा है, देखिए इंपॉर्टेंट हो गया है, यहाँ से दो क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो गए हैं, एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। एग्जाम में यहाँ से कैसे बनेगा? बक्सर का युद्ध परिणाम था अंग्रेजों की अनुशासित व आधुनिक फौज का, और प्लासी का युद्ध परिणाम था षड्यंत्र का, या फिर कहें छल और कपट का। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो देखिए जहाँ तक मीर, Mir Jafar की मृत्यु हो चुकी है सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अब देखिए इसके बाद होता क्या, अंग्रेज़ों के पास समस्या आती कि बंगाल का नवाब हम लोग किसको बनाएं, किसको बनाएं। तो एक समस्या उनके सामने उत्पन्न होती है, लेकिन उसी समस्या का तुरंत निवारण कर लिया जाता है। एक नजमुद्दौला होता है, उसका किसका पुत्र, Mir Jafar का पुत्र होता है। ये भी एक इतना योग्य शासक होता नहीं है, अल्पवयस्क ही होता है, इतनी इसकी उम्र होती नहीं है। लेकिन अंग्रेज़ों को तो क्या करना था, अपना एक गुलाम बैठाना था, अपनी एक कठपुतली उनको बंगाल के राज सिंहासन पर बैठानी थी। तो वो क्या करते हैं, नजमुद्दौला को सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बना देते हैं वहाँ का नवाब, और सत्रह सौ छियासठ ईस्वी तक ही, ही ये शासन कर पाता है। और यह होता है Mir Jafar का पुत्र। यहाँ से क्वेश्चन बनता है दोस्तों, नजमुद्दौला किसका पुत्र था? Mir Jafar का पुत्र। और इसके समय में भी देखिए अंग्रेजों ने सारे के सारे अधिकार अपने पास ही रखे थे। मतलब आप सिर्फ राजा की जो कुर्सी है सिर्फ और सिर्फ वहीं तक सीमित हैं, हम जो करेंगे राज करेंगे हम। देखिए सब कुछ करते थे अंग्रेज इस समय, और अंग्रेज सब कुछ करेंगे, लेकिन नवाब जो है वो क्या करते थे, भारतीय राजा को ही बनाते थे। अब देखिए मैं आपको कहानी बताता हूँ। देखिए होता क्या था, जैसे अंग्रेजों जब भारत में अंग्रेजी सत्ता स्थापित होती है, बक्सर का युद्ध होता है, उसके बाद ये लोग सोचते हैं कि हम लोग भारत में अपना खुद का राजा मतलब घोषित करते हैं। लेकिन जो उसमें लॉर्ड क्लाइव नाम का एक जो गवर्नर जनरल होता है वो क्या वो क्या सोचता है, उसकी तो बहुत दूरदर्शी शासक होता है, उसकी सोच होती है ना काफ़ी आगे की सोचता है वो। तो वो क्या सोचता है, अगर हम लोग भारत के राजाओं को छोड़कर अपना राजा अगर भारत में बनाते हैं, बंगाल में अगर कोई ब्रिटिश राजा बनाते हैं तो यहाँ की जनता भड़क जाएगी और यहाँ के जितने भी राजा होंगे भारत के वो सारे के सारे हमारे खिलाफ आ जाएंगे, हमारा कोई साथ नहीं देंगे। अगर वो सारे के सारे वो जब शक्तियाँ आपस में एकत्रित होकर मिल जाएंगी तो हमारा तो कहीं से लेकर नामो निशान नहीं बचेगा। अब देखिए अंग्रेजों की सोच देखिए, इतना वो घबराते थे भारतीय राजाओं से, लेकिन जो भारतीय राजाओं में ही एकता की कमी थी जिस कारण से भारत में अंग्रेजों ने इतना राज किया था। तो उन्होंने कभी भी अपने राजा नहीं बैठा ले थे, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ राज किया था, अप्रत्यक्ष तौर पर, प्रत्यक्ष तौर पर नहीं किया था। राज कर रहे थे, शासन वही संभाल लेते, लेकिन राजा कौन था, भारत का ही कोई व्यक्ति था। चलिए ठीक है। अब देखिए बक्सर के युद्ध के बाद पुनः आता है क्लाइव भारत पर। तो देखिए बक्सर, मैंने आपको जब प्लासी का युद्ध पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था ना, जो क्लाइव था वो वापस ब्रिटिश चले गया था, उसको किसी कारणवश कहीं का युद्ध संभालने के लिए उसको वापस बुला लिया गया था। लेकिन जब बक्सर का युद्ध हो जाता है तो भाई अब देखिए अभी तक तो हो क्या रहा था, अंग्रेज़ जो थे छोटे मोटे तौर पर ही भारत पर शासन कर रहे थे, लेकिन अब देखिए उनको इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल गई थी। तो अंग्रेज़ों ने भी सोचा भाई अब तो किसी ऐसे व्यक्ति को वहाँ भेजा जाए जो ऐसी परिस्थितियों को भांप सके और इन सब चीज़ों को संभाल सके। तो लॉर्ड क्लाइव को ही पुनः भारत भेज दिया जाता है ब्रिटिश गवर्नर बनकर बक्सर के युद्ध के बाद। क्वेश्चन भी ऐसा बनता है दोस्तों कि बक्सर के युद्ध के बाद भारत का ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन बना, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, लॉर्ड क्लाइव। अब देखिए अब कहानी होती है कि देखिए यहाँ से, अब मैंने आपको बताया था कि जब बक्सर का युद्ध होता है तो उस समय एक अवध का नवाब होता है, एक मुगल सम्राट होता है। अवध का नवाब कौन था उस समय? अवध का नवाब था शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम द्वितीय। अब आपको क्या लगता है अंग्रेज इनको इतनी आसानी से छोड़ देते? बिल्कुल भी नहीं छोड़ देते। अब देखिए लॉर्ड क्लाइव ने क्या किया, इन लोगों के साथ भी एक संधि कर ली। अब देखिए उन संधि में भी अंग्रेजों को ही फायदा हुआ था, क्योंकि इतनी आसानी से अगर इनको छोड़ देते तो अंग्रेजों को कुछ प्राप्त होता नहीं, इसलिए इन्होंने क्या किया, पहले तो देखिए उन्होंने दोनों ने क्या किया था, जो शुजाउद्दौला था, शाह आलम द्वितीय था, उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया था। लेकिन उन्होंने सोचा आत्मसमर्पण तो इन्होंने कर लिया है, क्यों ना ही इनके साथ एक संधि कर ली जाए जिससे कि हमें कुछ इससे लाभ प्राप्त हो जाए। तो देखिए उसी उसी के आगे होती है फिर एक संधि जिसको हम बोलते हैं allahabad ki pratham sandhi. देखिए याद रखेंगे allahabad ki pratham sandhi कब हुई थी, 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की संधि होती है। किस किस के मध्य में? देखिए ये हो रही है शाह आलम द्वितीय, याद रखना शाह आलम द्वितीय के साथ हो रही है, जो कि मुगल सम्राट था। अभी यहाँ पर अवध का सम्राट इंक्लूड नहीं है, अवध के सम्राट को इसमें शामिल नहीं किया गया था। शाह आलम की, शाह आलम द्वितीय के साथ जो इलाहाबाद की संधि होती है वो उसमें किस किस के और उसमें कौन शामिल होता है? देखिए नजमुद्दौला। नजमुद्दौला कौन था? बंगाल का नवाब, जो उसकी उसमें Mir Jafar का जो पुत्र था। और उसी के साथ ये संधि इन देखिए इसमें ये दोनों शामिल थे। और ये किससे करते संधि? क्लाइव से। तो ब्रिटिश की ओर से, ब्रिटिशों की ओर से इलाहाबाद की संधि में कौन व्यक्ति था? क्लाइव। और मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम द्वितीय। और बंगाल का नवाब कौन था? नजमुद्दौला। आपको सारे के सारे फैक्ट याद रखने हैं, डेट याद रखनी है, इंपॉर्टेंट डेट है। चलिए देख लेते हैं इस संधि में क्या तय किया गया था। इस संधि में ये तय किया गया था कि मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय जो था उसने बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कंपनी को प्रदान कर दी। देखिए बंगाल, बिहार और उड़ीसा जो उस समय के क्षेत्र थे ना, इनका विस्तार बहुत ज़्यादा था। जो वर्तमान का बिहार है ना, इतना ही बड़ा बिहार नहीं था। जो वर्तमान का बंगाल है ना, इतना ही बड़ा बंगाल नहीं था। उस समय का बंगाल में ढाका शामिल था, उस समय बांग्लादेश उसमें शामिल था, उसमें बहुत सारा जो बिहार बंगाल के आसपास का क्षेत्र उस समय आता था। तो अब तो बंगाल का जो क्षेत्र है काफ़ी छोटा कर दिया गया है, बांग्लादेश को अलग कर दिया गया है उस तरफ से, ढाका भी सब कुछ अलग है इस समय। लेकिन जो उस समय जो बंगाल था उस समय का वो काफ़ी विस्तृत क्षेत्र पर फैला हुआ था। आप सोचिए इतने बड़े क्षेत्र बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कंपनी को प्रदान कर गई। तो शाह आलम द्वितीय के बाद बचा गया घंटा। चलिए ठीक है। फिर देखिए उसके साथ साथ क्या किया इन्होंने, जो अंग्रेज थे उन्होंने क्या किया, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन वार्षिक पेंशन दे दी गई। भाई तुम आराम करो, अब तुमने बहुत राज कर लिया, 26 लाख रुपए की आपको वार्षिक पेंशन दी जाती है, आप ऐश कीजिए। और देखिए उसके साथ साथ ही क्या होता है, अंग्रेजों को उत्तरी सरकार की जागीरें प्राप्त हो जाती हैं। देखिए बहुत कुछ इस संधि से उनको प्राप्त हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए उसके बाद देखिए इलाहाबाद की दूसरी संधि होती है। पहली संधि होती है बारह तारीख में हुई थी, दूसरी होती है सोलह अगस्त को। देखिए सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की दूसरी संधि होती है। अब देखिए यहाँ आ गया अवध का नवाब। पहली जो संधि क्लाइव ने की थी वो की थी मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय और बंगाल के नवाब नजमुद्दौला से। लेकिन जो इलाहाबाद की दूसरी संधि क्लाइव कर रहा है, देखिए चालाक कितना था क्लाइव, इसने दोनों लोगों के साथ अलग अलग संधि करी। इसको पता था अगर मैं एक ही सब लोगों के साथ एक ही संधि करता हूँ तो मुझे इतना लाभ नहीं मिलेगा। इसने क्या किया, दो संधियाँ की, अवध के नवाब के साथ अलग से संधि की और बंग और वो बंगाल का नवाब और साथ ही साथ में कौन सा मुगल सम्राट के साथ अलग ही संधि की थी। चलिए ठीक है, आप देख लेते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेगा कि इलाहाबाद की दूसरी संधि कब हुई थी। सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। किनके मध्य हुई थी? शुजाउद्दौला जो कि अवध का नवाब था और क्लाइव के मध्य में। अब देखिए इसमें क्या बातें रखी गई थी, इसमें ये बातें रखी गई थी कंपनी को पचास लाख रुपए तथा चुनार का दुर्ग जो कि उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण दुर्ग हुआ करता था, अवैध दुर्ग हुआ करता था, वो क्या हुआ, अवध से प्राप्त हो गया। मतलब अवध राज्य ने कंपनी को पचास लाख रुपए तो दिए ही दिए, साथ में चुनार का दुर्ग भी दे दिया। ठीक हो गया। और देखिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर क्या मिलती है, अवध में कर मुक्त व्यापार। आप फ्री, बिल्कुल कोई टैक्स नहीं देना है आपको, आप जितना व्यापार कर सकते हैं कर सकते हैं। तीसरी बात, अवध की सुरक्षा हेतु नवाब के खर्चे पर एक अंग्रेजी सेना भी रखी गई थी। देखिए इनकी चालाकी देखिए आप, ये लोग क्या करते हैं, अवध में अपनी एक सेना रखते हैं। वो क्यों रखते हैं? इसीलिए ये लोग अपनी एक सेना रखते हैं ताकि अवध का नवाब दोबारा से ऐसी हिम्मत ना करे हमारे ऊपर हमला करने की। अब ये लोग क्या करते हैं, वहाँ पर अंग्रेजी एक सेना रख देते हैं और उसका खर्च कौन उठाएगा, उसका खर्च उठाएगा अवध का ही नवाब। क्या कहते हैं, हम आपकी सुरक्षा में रख रहे हैं, लेकिन दरअसल रखते क्यों हैं कि अवध का नवाब हमारे ऊपर हमला ना कर दे। तो ये थी इलाहाबाद की दूसरी संधि, हमने देखिए यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोग पढ़ते हैं द्वैध शासन। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया है, यहाँ से एग्जाम में हमेशा से ये क्वेश्चन बनते हैं। पहले देख लेते हैं द्वैध शासन को हम लोग दोहरा शासन भी कहते हैं। दोहरा शासन क्यों कहते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल हम लोग ये जानेंगे कि जो बंगाल में द्वैध शासन रहा था वो कब से कब तक रहा था। ये डेट एग्जाम में पूछी जाती है दोस्तों। साल सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक बंगाल में द्वैध शासन रहा था। इसको दोहरा शासन भी कहा जाता है। चलिए ठीक है। और देखिए इस समय इसके समकालीन कौन कौन से राजा थे उनके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में राजा कौन था? जब बंगाल में द्वैध शासन लगा था तो उसमें बंगाल का नवाब कौन था? अभी भी नजमुद्दौला था, अभी आपको मैंने पीछे पढ़ा रखा है। और ब्रिटिश गवर्नर कौन था? क्लाइव। मैं इस समय की बात कर रहा हूँ सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी की, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी की, जब बंगाल में द्वैध शासन लगा था, जब शुरू में लगा था, उस समय बंगाल का नवाब हो जाएगा नजमुद्दौला और ब्रिटिश गवर्नर कौन हो जाएगा? क्लाइव। क्लाइव तो बहुत ही चालाक इंसान था, उसने बहुत कुछ यहाँ से प्राप्त कर लिया था। चलिए ठीक है, अब देख लेते हैं। तो होता क्या, देख देखिए दोस्तों, नजमुद्दौला से संधि के द्वारा प्रांत की सुरक्षा तथा सत्रह सौ पैंसठ इन्होंने क्या किया था, जो क्लाइव था उसने भी नजमुद्दौला से एक संधि की थी और उस संधि में देखिए अंग्रेजों को क्या प्राप्त होता है कि प्रांत की सुरक्षा के लिए सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कलकत्ता काउंसिल ने अपने हाथों में ले ली। मतलब नजमुद्दौला से एक संधि करी और जो प्रांत की सुरक्षा को सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कलकत्ता काउंसिल ने अपने हाथों में ले लिया। और अर्थात इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि नवाब की सेना समाप्त हो गई और अंग्रेजी सेना ने सुरक्षा का दायित्व संभाल लिया। देखिए वहाँ से उन्होंने अवध के नवाब को कंट्रोल कर लिया, अवध में अपनी सेना रख दी और यहाँ से इन्होंने क्या किया, नजमुद्दौला से एक संधि करी थी कि भाई तुम्हारा जो प्रांत है उसकी सुरक्षा हम करेंगे और कलकत्ता काउंसिल ने अपने हाथों में सुरक्षा की गारंटी ले ली और नवाब की सेना को समाप्त कर दिया गया और अंग्रेजी सेना ने सुरक्षा का दायित्व संभाल लिया। देखिए सब कुछ खत्म हो गया बंगाल में, मुगलों का जो भी था अभी तक राज चल रहा, जो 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 नवाबों का राज चला आ रहा था वो देखिए समाप्त होता हुआ दिख रहा होगा आपको। अब देखिए यही जो अब देखिए इसमें होता क्या है, देखिए अब जो नजमुद्दौला था, बंगाल का अंतिम नवाब भी नजमुद्दौला ही था। अब देखिए इन्होंने क्या किया कि मोहम्मद रजा खां को इन्होंने क्या किया, वहाँ का नायब सूबेदार बनाया। मतलब कि देखिए अब इन्होंने क्या किया, अंग्रेजी सेना ने अपनी सुरक्षा का दायित्व ले लिया है। अब ये लोग क्या करेंगे, अपने कर्मचारी वहाँ पर रखेंगे, अपने कर्मचारियों के द्वारा यहाँ पर शासन चलाएंगे। तो जब अब अंग्रेज़ों के पास जब बागडोर आ ही चुकी है तो अब तो जो शासन प्रशासन है अंग्रेजी ही चलाएंगे ना, और जो वहाँ की जो नियुक्तियाँ करेंगे वो भी अंग्रेज़ों के द्वारा ही हुई जाने लगी। तो इसी क्रम में होता क्या है, मोहम्मद रजा खां को वहाँ का नायब सूबेदार घोषित कर लिया जाता है। देखिए ठीक है भाई, अंग्रेज़ों की देखिए इतनी अब इनकी वहाँ पावर बढ़ गई है कि अब जो है वहाँ के पदों को भी अंग्रेजी लोग भर रहे हैं। इस तरह से हम लोग कह सकते हैं बंगाल में नवाब का स्वतंत्र शासन समाप्त हो गया और अंग्रेज़ों का बोलबाला हो गया शुरू। तो क्वेश्चन एग्जाम में से बनता है दोस्तों कि बंगाल में नवाबों का स्वतंत्र शासन कब से समाप्त हो गया, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से समाप्त हो गया। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे, हम लोग जान लेते हैं अब द्वैध शासन के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। अब देखिए द्वैध शासन को मैंने कहा था दोहरी व्यवस्था या फिर कह सकते हैं दोहरा शासन। मैं इसको दोहरा शासन क्यों कह रहा हूँ ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए अब होता क्या है, जब सब कुछ हो रहा था, संधि वंदी हो गई थी, बंगाल से स्वतंत्र शासन नवाबों का ख़त्म हो गया था। अब क्लाइव क्या करता है, अभी भी वहाँ पर नजमुद्दौला बैठा हुआ था। देखिए इस समय भी क्या है, राजा भारत का ही है, शासन प्रशासन कौन कर रहे हैं, अंग्रेज कर रहे हैं। राजा कहाँ का है, राजा भारत का ही है। मैंने आपको बताया ना, अंग्रेज कभी भी यह नहीं चाहते थे कि हम लोग भारत में अपना राजा बैठा लें, क्योंकि वो उनको ऐसा लगता था अगर हम लोग अभी अपना ब्रिटिश राजा भारत में बैठा देंगे तो जो है भारत की जनता जो थी हमारे खिलाफ हो जाएगी, भारत के जो राजा थे, जो यहाँ के जो भी यहाँ पर शासन कर रहे थे वो सब कुछ हमारे खिलाफ हो जाएंगे, उनमें एकता आ जाएगी और हमको हरा देंगे। तो देखिए क्लाइव तो था बहुत दूरदर्शी और बहुत चालाक इंसान था। इसने क्या किया था, इसने क्या किया था कि एक दोहरी व्यवस्था लाया था, जिसके अंतर्गत इसने क्या किया, जो प्रशासन था वहाँ का, पर पहली बात तो वहाँ का जो प्रशासन था इसने उसको अपने हाथ में ले लिया। दूसरा क्या था, जो वहाँ से राजस्व वसूली थी उसको भी अपने हाथ में ले ली। तीसरी बात जो दीवानी न्याय का जो काम था वो भी अपने पास रख लिया। इतने महत्वपूर्ण काम इसने अपने हाथ में रख लिए। और नजमुद्दौला को इसने क्या दिया, जो बंगाल का नवाब था उसको इसने क्या दिया, देखिए इसने अपने पास क्या रखा था, जो मैंने बताया ना संधि हुई थी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, और फिर एक लगता है द्वैध शासन। तो द्वैध शासन की जो दोहरी व्यवस्था थी वही मैं आपको समझा रहा हूँ। प्रशासन इसने अपने हाथ में ले लिया, इतनी तो इनके पास पावर आ गई थी, जो चाहे वो कुछ कर सकते थे, सब कुछ अपने हाथ में भी ले सकते थे। लेकिन इस समय इनको ये लगता था कि इस समय सब कुछ अपने हाथ में लेना ठीक नहीं है, कुछ हम भारत के राजाओं के लिए भी, बंगाल के नवाब के राजाओं के लिए भी, बंगाल के नवाबों के लिए भी कुछ लोग चीज़ हम छोड़ देते हैं। तो देखिए इन्होंने क्या छोड़ा था, इन्होंने छोड़ा था, देखिए अपने पास रखा था प्रशासन, राजस्व वसूली और दीवानी न्याय। अब देखिए राजस्व वसूली तो मेन होता है एक राजा राज्य को चलाने के लिए, चलिए ठीक है।
अब इन्होंने बंगाल के नवाब के पास क्या रखा था भाई, उनसे कहा तुम यहाँ की आंतरिक स्थिति को संभालो, जो आंतरिक जो शांति है उसको बरकरार रखो। दूसरी बात क्या है, फौजदारी न्याय का जो दायित्व है तुम संभालोगे और समस्त जो प्रशासनिक दायित्व हैं वो आप चलाइए। अब देखिए, आप मेरे को एक बात बताइए, अगर किसी भी राज्य में शांति रखनी होती है, किसी भी राज्य में शांति बनाए रखनी होती है, तो उस राज्य को धन, उस राज्य के राजा को धन की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन जो धन का जो मेन जो इनका वो था राजस्व वसूली का था स्रोत, वो तो किसके पास था, क्लाइव के पास था। अब बताइए नजमुद्दौला जो है आंतरिक शांति रख पाएगा? बिल्कुल भी नहीं रख पाएगा। अगर राजा ही कंकाल है, राजा के पास पैसा ही नहीं है तो न्याय कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो इस प्रकार से देखिए दो चीज़ें यहाँ पर, दो चीज़ें हैं, दो भागों में ये चीज़ें विभक्त हो गई हैं। मतलब जो बंगाल में जो इसमें दो लोग शासन कर रहे हैं, एक प्रत्यक्ष रूप से, एक अप्रत्यक्ष रूप से। प्रत्यक्ष रूप से कौन बैठा हुआ है? नजमुद्दौला। अप्रत्यक्ष रूप से शासन कौन कर रहा है? क्लाइव। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं ये एक दोहरी व्यवस्था यहाँ पर क्लाइव के द्वारा लाई गई थी, जिसमें क्या किया उसने कि इसमें इसने ये चीज़ किया था, जो एक राज्य को चलाने के लिए महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं वो अपने पास रख ली, लेकिन जिन चीज़ों को राज्य से चलाया जाता है, जो पैसा है वो है, कुछ भी है, मतलब वो सब चीज़ें उसने नवाब के हाथों में नहीं दे दी। अब देखिए इसमें हम इसको कैसी व्यवस्था के रूप में इसको प्रदर्शित किया जाता है। यह एक ऐसी व्यवस्था थी जिसमें अधिकार एवं उत्तरदायित्वों को दोनों को अलग-अलग कर दिया था। देखिए अधिकार, देखिए आप दो शब्द आ रहे हैं, एक शब्द आता है आपका अधिकार, दूसरा क्या आता है उत्तरदायित्व। दो शब्द आ रहे हैं। अधिकार का मतलब क्या है? अधिकार का मतलब ये है, देखिए प्रशासन, राजस्व वसूली और दीवानी न्याय, मतलब इन चीज़ों पर इसने अपना अधिकार कर लिया। मतलब जो महत्वपूर्ण चीज़ थी एक राज्य को चलाने के लिए, इसने उन पर अपना अधिकार कर लिया। और जो उत्तरदायित्व, उत्तरदायित्व क्या होते हैं, जो हमें कोई कर्म करने पड़ते हैं राज्य के लिए, वो किसको सौंप दिया? नजमुद्दौला को। तो हो गई ना दोहरी शासन व्यवस्था, दो भागों में इसने डिवाइड कर दिया। अब देखिए यहाँ से जब दो भागों में डिवाइड कर दिया तो देखिए क्लाइव ने प्रशासन का अधिकार तो ले लिया, लेकिन उत्तरदायित्व स्वीकार नहीं किया। क्यों नहीं किया उत्तरदायित्व स्वीकार? अगर वो उत्तरदायित्व स्वीकार करना पड़ता तो उसको तो उसको भारत में अपना राजा बनाना पड़ता। अब देखिए वो राजा तो बना नहीं सकते थे, अगर वो राजा बनाते तो भारत की जनता यहाँ से रुष्ट हो सकती थी, या फिर भारत के जो अन्य राजा थे वो उनमें एकता आ जाती, और इस कारण से क्या होता, जो वो थे अंग्रेजों के खिलाफ वो मोर्चा खोल देते। जहाँ तक अंग्रेजों को ये डर था कि भाई अगर ये सारे के सारे राजा एक हो गए तो उनमें एकता आ गई तो हम उनके सामने नहीं टिक पाएंगे। तो वो क्या करता है, बंगाल में नवाब को भी रखता है और साथ ही साथ में प्रशासन का कार्य और जो वहाँ का राजस्व वसूली का कार्य है अपने हाथों में ले लेता है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जो ये दोहरी व्यवस्था बंगाल में अपनाई गई थी, ये, ये कह सकते हैं कि बंगाल राज्य के लिए काफ़ी नुकसानदायक सिद्ध हुई थी। ऐसे क्यों हुई थी ये भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए यह एक ऐसी व्यवस्था थी, तो मैंने आपको बता ही दिया कि अधिकार और उत्तरदायित्व दोनों को अलग-अलग कर दिया था। यहाँ से क्वेश्चन बनता भी है दोस्तों, और इसी को कहा गया है द्वैध शासन। मतलब कि द्वैध शासन मतलब कि दो शासन। देखिए दो शासन बन रहे हैं ना, एक क्लाइव का शासन बन रहा है और एक बन रहा है नजमुद्दौला का शासन। तो इसी को कहा गया है द्वैध शासन या फिर दोहरी व्यवस्था।
आज तक जहाँ तक आपने पढ़ा होगा ये सब सिर्फ द्वैध शासन पढ़ा होगा। आज मैंने आपको इसकी कहानी बता दी कि इसको दोहरा शासन या फिर द्वैध व्यवस्था इसको क्यों कहा जाता है। चलिए ठीक है, अब देखिए अब यहाँ पर क्या होता है, कंपनी ने दीवानी कार्यों के लिए क्या किया इन्होंने, देखिए अब जैसी कंपनी के हाथ में शासन आ गया है, अब इनको अपने अधिकारियों की भी नियुक्ति करनी पड़ेगी। मेन जो राज्य थे उसमें कौन से थे, बिहार, बंगाल और उड़ीसा। अब देखिए इन्होंने क्या करा था, बंगाल में तो मैंने आपको बता दिया मोहम्मद रजा खां, मोहम्मद रजा खां को इन्होंने बंगाल का दीवान नियुक्त किया था। और बिहार का दीवान इन्होंने किसे नियुक्त किया था, राजा सिताब राय को। राजा सिताब राय को उन्होंने बिहार का दीवान नियुक्त किया और उड़ीसा का दीवान इन्होंने नियुक्त किया था किसे, राय दुर्लभ को। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बनता है कि क्लाइव ने जब बंगाल में द्वैध शासन लगाया तो उसके बाद बिहार का दीवान किसे नियुक्त किया गया था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, राय सिताब राय को, राजा सिताब राय को। और उड़ीसा का दीवान किसे नियुक्त किया गया था, राय दुर्लभ को। और बंगाल का जो दीवान था, दीवानी कार्य करने के लिए जो नियुक्ति की गई थी वो किसकी की गई थी, वो की गई थी मोहम्मद रजा की, मोहम्मद रजा खां की। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब देखिए बंगाल में द्वैध शासन लग चुका है। अब देखिए इसके दुष्परिणाम ही सामने आए हैं, इसका कोई फायदा नहीं हुआ है भारतीयों को, फायदा तो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजों को हुआ है। यहाँ से इन्होंने बहुत सारा धन लूट लिया, काफ़ी शक्ति उनके पास आ गई, राजस्व शक्ति उनके पास आ गई। लेकिन जो द्वैध शासन के जो दुष्परिणाम थे वो काफ़ी भयंकर दुष्परिणाम हुए हैं। चलिए उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए बंगाल में द्वैध शासन की नींव रखी थी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्लाइव ने। अब देखिए क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, आप पहले आपको वो समझा देता हूँ। बंगाल में द्वैध शासन की नींव कौन रखता है, क्लाइव रखता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बंगाल में द्वैध शासन की नींव किसने रखी थी, वो रखी थी क्लाइव ने। कब रखी थी, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। और बंगाल से द्वैध शासन को किसने समाप्त किया, वो किया था वारेन हेस्टिंग्स ने। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, आपको याद रखने हैं। बंगाल में द्वैध शासन की नींव रखेगा सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्लाइव और समाप्त कौन करेगा, वारेन हेस्टिंग्स करेगा सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में, जब यह गवर्नर जनरल बनकर आता है। चलिए ठीक है, अब देखिए इसके दुष्परिणाम क्या क्या रहते हैं। देखिए इसमें क्या क्या रहता है, प्रशासनिक व्यवधान के बारे में हम लोग बात करते हैं। किसकी प्रशासनिक व्यवधान, देखिए देश में कानून व्यवस्था ठप हो गई। अब ठप होगी भी क्यों नहीं, जितना पैसा था वो सारा का सारा पैसा तो अंग्रेज ले जा रहे थे। आप देखिए अगर जो इस समय अगर जो वहाँ का नवाब था बंगाल का, अगर देखिए नजमुद्दौला, अगर वो दीवानी, वो उसके पास क्या क्या रह गया था इसमें, उससे ये कहा गया था आप आंतरिक जो चीज़ें हैं आप वो संभालिए, कुछ प्रशासनिक कार्य भी दे दिए गए। अब देखिए प्रशासनिक कार्य करने के लिए अगर वो कुछ राज अधिकारियों की नियुक्ति करता है, कुछ कर्मचारियों की नियुक्ति करता है, उनका वेतन तो देना पड़ेगा ना। शुरू शुरू में तो कुछ महीनों ऐसा हुआ कि वो वेतन देता रहा, लेकिन बाद बाद में ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं कि वो भी वेतन नहीं दे पाता है। इस कारण से होता क्या, काफ़ी अराजकता का वहाँ माहौल बन जाता है। तो काफ़ी मतलब वो कह सकते हैं कि काफ़ी शिथिलता आ जाती है वहाँ के कानून में, सब कानून व्यवस्था ठप हो जाती है। और देखिए उसमें क्योंकि इसका सबसे मुख्य कारण क्या रहा था कि कंपनी ने उत्तरदायित्व को अपना स्वीकार वहाँ किया ही नहीं कि मतलब भाई चलो ठीक है, हम भी कुछ जो पैसा है यहाँ के नवाब को दे दें, यहाँ के कर्मचारियों को दे दें, जो राजकाज का काम चला रहे हैं उनको दे दें, तो प्रशासनिक व्यवधान बिल्कुल देश में कानून व्यवस्था ठप हो जाती है। दूसरा बात क्या आता है, कृषि का ह्रास हो जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से बहुत ही भयंकर चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि इन्होंने इतने पहले तो कर लगा रखे थे तो बहुत भयंकर मतलब बहुत ज़्यादा कर लगे हुए थे, लेकिन उसी समय क्या होता है, बंगाल में इसी समय 1770 का भीषण अकाल पड़ जाता है। बहुत बार दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है कि बंगाल में भीषण अकाल कब पड़ा था, साल 1770 ईस्वी में। यह भी एक द्वैध शासन का ही एक दुष्परिणाम रहा था। देखिए चलिए ठीक है, अब देखिए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए इस अकाल में बंगाल की एक तिहाई जनसंख्या भूख व बीमारी के कारण समाप्त होगी। मतलब एक तिहाई जनसंख्या का मतलब आप समझ रहे हैं, अगर मैं कहूँ कि वहाँ दस हज़ार की उसमें जनसंख्या थी तो दस हज़ार में से करीब बत्तीस सौ लोग या फिर तैंतीस सौ लोग समाप्त हो गए। यदि मैं कहूँ कि वहाँ इस उस वहाँ तीन लाख की जनसंख्या थी तो तीन लाख में से एक लाख लोगों की मृत्यु हो गई। उस समय की वहाँ की जो भी जनसंख्या होगी उसका आप एक तिहाई निकाल लीजिए तो उस एक तिहाई जनसंख्या की मृत्यु हो गई थी सत्रह सौ सत्रह में जो बंगाल में अकाल पड़ा था उसके कारण। बहुत ही भीषण अकाल पड़ा हुआ था। देखिए अब देखिए इस अकाल में भी क्या होता है, अकाल लगने के बावजूद मतलब अकाल होने के बावजूद भी जो ब्रिटिश राज व्यवस्था थी उन्होंने भू राजस्व में कोई कटौती नहीं की। मतलब उनका कहना यही था तुम मरते हो तो मरो, भूख का तुम रहते हो तो भूखे भी रहो, लेकिन हम लोग कोई भू राजस्व में कटौती नहीं करेंगे। और इसके बजाय उन्होंने क्या किया, लगान में दस परसेंट और बढ़ोतरी कर दी। जो अभी तक जैसे जो लगान मान लिया बीस प्रतिशत था, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, जैसे मान लिया कोई लगान अभी तक बीस प्रतिशत था, उसको इन्होंने देखिए जब अकाल पड़ता है उसके बाद लगान को तीस प्रतिशत कर देते हैं। ये एग्जाम्पल है, हालांकि जितना भी होगा उस टाइम पे। तो उन्होंने क्या किया, लगान में क्या किया, दस प्रतिशत की वृद्धि कर दी। एक तिहाई लोग जनसंख्या समाप्त हो गई, लोगों के पास खाने के लिए अन्न नहीं है, कुछ भी नहीं है लोगों के पास, उसके बावजूद दस परसेंट लगान बढ़ा दिया गया। अब देखिए उसके बाद क्या होता है, इस समय एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट बनता है कि जब 1717 में बंगाल में अकाल पड़ा था उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था। देखिए उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन, गवर्नर कौन बनकर आया था, तो ये था कर्टियार। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब 1770 ईस्वी में बंगाल में अकाल पड़ा था उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, कर्टियार। देखिए क्लाइव ने इसकी नींव रखी थी, ध्यान रखेंगे, क्लाइव ने नींव रखी, हटाया किसने, वारेन हेस्टिंग्स ने हटाया था। और जो अकाल के समय जो बंगाल का गवर्नर रहेगा वो रहेगा कर्टियार। अब देखिए इस कर्टियार का शासनकाल कितना रहा था, मतलब एक गवर्नर के रूप में इसका जो शासनकाल रहता है वो रहता है सत्रह सौ सिक्सटी नाइन ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक। अब देखिए सत्रह सौ सिक्सटी नाइन आ रहा है और सत्रह सौ सत्तर में अकाल पड़ेगा तो इस काल में भी तो यही रहेगा ना। तो चलिए ठीक है, आपने देख लिया। आप देखिए यहाँ से ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि जब बंगाल में सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में अकाल पड़ा था उस समय ब्रिटिश शासन ने वहाँ लगान में कितनी बढ़ोतरी कर दी थी। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, दस प्रतिशत। उस समय बंगाल का गवर्नर कौन था? कर्टियर। चलिए ठीक है, हम लोग बढ़ते हैं आगे। और देखिए इनके दुष्परिणाम क्या हुए थे, भारतीय व्यापार का भी इसमें विघटन हो जाता है। वो कैसे होता है देखिए, कंपनी को मुक्त व्यापार का अधिकार प्राप्त था। मैंने अभी बताया था ना, जब आपको इलाहाबाद की संधियाँ होती हैं तो उसमें अवध के नवाब भी उसको छूट देता है, बिल्कुल मुफ्त व्यापार करो, जिस कारण से भारतीय व्यापार विघटन हो गया। मतलब जो भारत के जो व्यापार उसमें चल रहा था उस पर तो कर लग रहा था, लेकिन जो ब्रिटिश व्यापार था उस पर कर नहीं लग रहा था। जिस कारण से क्या होता है, कंपनी का व्यापार तो दिन दुनी रात चौगुनी के हिसाब से बढ़ता है, लेकिन जो भारतीय व्यापार है वो अब औंधे मुँह वहाँ पर गिर जाता है। तो देखिए इसके इतने सारे दुष्परिणाम सामने आ जाते हैं, या फिर इसको हम कह सकते हैं द्वैध शासन इक्वल टू कह सकते हैं कंपनियों द्वारा भारत का उत्पीड़न। यही तो हुआ है ना, द्वैध शासन में हुआ क्या है, भारतीयों का उत्पीड़न ही तो हुआ है। सत्रह सौ सत्रह का अकाल पड़ गया है, भारतीय व्यापार खत्म हो गया है, कृषि में इतना ह्रास आ गया है, प्रशासनिक व्यवस्था ठप हो गई है, इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है बताइए। तो द्वैध शासन इक्वल टू क्या हो जाएगा, कंपनियों द्वारा भारतीयों का उत्पीड़न। अब देखिए कुछ पंक्तियां भी कही गई हैं, उन पंक्तियों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। द्वैध शासन को डाकुओं का राज कहा गया है, किसने कहा है? के एम पन्निकर ने। दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि द्वैध शासन को कि द्वैध शासन को डाकुओं का राज किसने कहा था? के एम पन्निकर ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप नोट कर लेंगे। ठीक हो गया। उसके बाद एक वक्तव्य और कहा गया है कि द्वैध शासन को बेशर्मी और लूट का काल किसने कहा था? तो द्वैध शासन को बेशर्मी और लूट का काल किसने कहा था? पार्सिवल स्पीयर ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, दोनों के दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछ लिए गए हैं तो आपको याद रखने हैं। चलिए ठीक है। और दोस्तों एक बात और बता दूं आपको, अगर आप हमारे फेसबुक पेज से जुड़ना चाहते हैं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आपको बहुत नवीन जानकारियाँ मिल जाती हैं, आप वहाँ से ऐड हो जाइए। चलिए ठीक है। अब देखिए हम लोग कुछ क्लाइव की, अब ये जो यहाँ से देखिए द्वैध शासन हमारा हो गया समाप्त, यहीं से देखिए द्वैध शासन हमारा समाप्त हो गया है। अब हम लोग कुछ क्लाइव की बातें कर लेते हैं। कहते हैं, कहते थे कि जो क्लाइव था वो उसने बंगाल में द्वैध शासन में लगाया था, लेकिन कुछ अच्छे काम भी किए थे, उनके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। देखिए इसने सबसे पहले क्या किया था, बंगाल में उपहार लेने की, उपहार लेने की प्रथा को बंद कर दिया था। मतलब क्या था कि क्लाइव ने बंगाल की दशा को सुधारने के लिए कुछ कदम उठाए थे, उन्हीं कदमों में से क्या था, उसने उपहार लेने बंद कर दिए थे। तो और उसने साथ साथ में क्या किया, कंपनियों के व्यापार, कंपनियों के अधिकारियों को निजी व्यापार पर भी रोक लगा दी थी। तो इसने दो काम किए थे कि बंगाल अब उपहार किससे लेगा। देखिए उपहार जो थे ब्रिटिश गवर्नर उपहार किससे लेंगे, वो भारतीयों से लेते थे। भारतीय राजा थे, भारतीय सामंत थे, भारतीय जमींदार थे, जो भारतीय जो उच्च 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 पदों पर लोग बैठे हुए थे, उन्हीं लोगों से ये लोग उपहार लिया करते थे। उस उपहार प्रथा को किसने बंद किया था, क्लाइव को। दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बनता भी है कि बंगाल में उपहार लेने की प्रथा को किस गवर्नर ने बंद किया था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, क्लाइव। ठीक हो गया। और साथ ही साथ में इसने कंपनी के अधिकारियों के निजी व्यापार पर भी रोक लगा दी थी। दोस्तों क्वेश्चन ऐसा बनता है कि बंगाल में कंपनी के अधिकारियों के निजी व्यापार पर रोक किसने लगाई थी? वो लगाई थी क्लाइव ने। दोस्तों मैं हमेशा से जो क्वेश्चन जो कुछ भी आपको पढ़ाता हूँ एक बार क्वेश्चन की तरह उसको रिपीट कर लेता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। चलिए बढ़ते हैं आगे। और देखिए क्लाइव ने क्या किया, बंगाल में सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इसने कंपनी के कार्यकर्ताओं की एक व्यापार समिति व्यापार समिति बनाई थी। इसने उसको कहा गया था सोसाइटी फॉर ट्रेड। ये भी क्वेश्चन बनता है कि क्लाइव ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कंपनी के कार्यकर्ताओं के लिए किस समिति का गठन किया था या किस व्यापारिक समिति का गठन किया था? आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सोसाइटी फॉर ट्रेड। या फिर ऐसे ही क्वेश्चन बन सकता है, सोसाइटी फॉर ट्रेड समिति की स्थापना कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। चलिए ठीक है, आगे देख लेते हैं। अब देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ से और आ जाती है। सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में क्लाइव ने क्या किया था, सैनिकों को दोहरा भत्ता देना बंद कर दिया था। अब देखिए दोहरा भत्ता जब इसने देना बंद किया था उसका परिणाम क्या हुआ था। एक देखिए पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये दोहरा भत्ता क्या था, किनको मिलता था। देखिए दोहरा भत्ता उन्हीं सैनिकों को मिलता था जो बंगाल की सीमा तक कार्य करने वाले थे, मतलब जो सिर्फ और सिर्फ बंगाल तक की सीमा तक कार्य करने वाले थे उन्हीं सैनिकों को यह भत्ता बाद में दिया जाने लगा। उससे पहले उड़ीसा को वालों को भी मिलता था, उससे पहले बिहार वालों को भी मिलता था, लेकिन सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में क्लाइव ने क्या किया, सैनिकों को दोहरा भत्ता देना बंद कर दिया। उसी के फलस्वरूप क्या होता है, एक विद्रोह हो जाता है और उस विद्रोह को कहा जाता है श्वेत विद्रोह। तो दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि श्वेत विद्रोह कब हुआ था, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में। उस समय जो बंगाल का जब गवर्नर था वो कौन था, क्लाइव। और श्वेत विद्रोह क्यों हुआ था, सैनिकों का दोहरा भत्ता बंद करने के कारण श्वेत विद्रोह हुआ था। इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और मैंने आपको बता ही दिया है कि बंगाल का अंतिम नवाब कौन था, नजमुद्दौला। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। तो दोस्तों आज हमने नवीन राज्य के उत्थान जब बंगाल राज्य था हमने तीन पार्ट में उसको पढ़ा है, सारे पार्ट आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएंगे। तो आज हमारा जो है बंगाल राज्य कंप्लीट हो गया है। आगे हम लोग बात करेंगे मराठा राज्य के बारे में, नवीन राज्यों के बारे में हम लोग पूरा हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग आगे आएंगे मराठा राज्य में। तो अगले जो हमारे लेक्चर होंगे वो मराठा राज्य से ही संबंधित होंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कर दिया कीजिए दोस्तों, ताकि और लोगों को भी हेल्प मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।